ये है Redmi Note 13 Pro Plus। अगर इंडिया की बात करें तो अप्रोक्स 25 के आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन ये दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलने वाला, क्योंकि पच्चीस हज़ार के अंदर में बहुत सारे फ़ोन इंडिया में मौजूद है, जिसमें तगड़े तगड़े प्रोसेसर, बैटरी और कैमरा की क्वालिटी भी और भी अच्छे अच्छे फीचर एंड स्पेसिफिकेशन भी आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन मुझे ये लेना चाहिए या फिर और भी किसी मोबाइल को देखना चाहिए, पूरे डिटेल से बात कर लेते हैं, क्योंकि एक महीने के बाद क्या-क्या दिक्कत होता है, क्या-क्या अच्छा लगता है, क्या-क्या एवरेज में काम करता है, सब कुछ इस वीडियो में बताया जाएगा। और ज़्यादा लंबी वीडियो है नहीं कि आप स्किप करके देखो, लेकिन इससे जानने से पहले आपको बीस हज़ार तक का फ़ायदा हो सकता है, उसके बारे में वीडियो को मैं बताया जा सकता है। वीडियो के कभी भी किसी भी टाइम पर, तो आप एंड तक जरूर देखें। तो बाहर से अंदर की ओर बात कर लेते हैं। तो ये Redmi Note 13 Pro Plus जो कि बेगर लेदर के साथ आपको देखने को मिल जाता है। इसके साथ साथ मोटो और भी वीवो नाम का भी मोबाइल लेदर के साथ आता है, लेकिन रेडमी नोट थोड़ा सा ज़्यादा ही बेटर मुझे लग रहा है कि अच्छा प्रोटेक्शन का यूज किया गया। इसकी अगर वेरिएंट की बात करें तो आठ दो सौ छप्पन जी बी का आपको देखने को मिल जाता है, जो कि एक अच्छा डिवाइस के रूप में काम करता है। तो डिस्प्ले एंड डिजाइन में आपको किसी तरह का दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि बैकग्राउंड की अगर बात करें तो उसमें चार कलर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि तीन कलर ऊपर में और एक कलर जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा देखने को अच्छा मिलता है। और फ्रंट की बात करें तो इसमें हल्का कर्व टाइप में आता है, जिसके कारण और भी अट्रैक्टिव लुक देगा। लेकिन ये सबको ढकने के लिए एक ट्रांसपेरेंट कवर ना देकर ब्लैक कलर में आपको कवर देखने को मिल जाता है, जो कि पीछे वाला को पूरा मतलब ख़त्म कर देता है। लेकिन इतना करने के बाद तो क्या क्यों। तो अब हम बात कर लेते हैं मतलब डिस्प्ले और डिज़ाइन में आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाएगा। और वही अगर बात करें इसकी वेट की तो 205 ग्राम के अप्रोक्स में आपको देखने को मिल जाता है, जो कि अच्छा थोड़ा बहुत भारी भरकम भी आपको देखने को मिल जाएगा। यही अगर हम बात करें फिंगरप्रिंट की तो फिंगरप्रिंट इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट आपको देखने को मिल जाता है, जो कि अच्छा एवरेज में काम करता है, जैसा कि हर मोबाइल काम करता है। तो इसमें आपको किसी तरह का दिक्कत नहीं होने वाला है। अब हम अंदर की ओर चलते हैं। तो इसमें आपको 200 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है। ये एवरेज में फ़ोटो खींचता है, वैसा आपको मतलब अच्छा नहीं करने वाला है कि कैमरा की क्वालिटी से आप वीडियो बनाओ, ब्लॉगर से बन जाओ, तो ऐसा इससे आप कभी नहीं कर पाओगे। हो सकता है इंडिया में आने के बाद हो सकता है कुछ कुछ और भी अपडेट आ जाए तो कैमरा की क्वालिटी और भी बेटर हो सकती है, लेकिन अभी के तुलना में ये मोबाइल अच्छा नहीं है कैमरा की तुलना में। वही अगर हम बात करें कि इसमें साढ़े तीन एम एम का जैक आपको देखने को नहीं मिलता है। जगह तो बहुत है लेकिन बहुत ही ख़राब दिया गया है। इस पर आपको साढ़े तीन एम एम का जैक नहीं मिलता है, मतलब इसके कारण साउंड की क्वालिटी आपको अच्छा मिल जाता है, साउंड की क्वालिटी ठीक मिलता है, लेकिन एक आपको लेना पड़ जाएगा गेमिंग अगर आप खेलना चाहते हो। वही वीडियो की क्वालिटी और देखने में कैसा लगेगा तो इसकी डिस्प्ले की साइज़ six point six four nine inch का आपको देखने को मिल जाता है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, जो कि फोर के वीडियो तक आप किसी को देख सकते हो।
किसी तरह का दिक्कत नहीं होने वाला। थ्री डी कर्व डिस्प्ले के कारण और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक देता है, जिसके कारण वीडियो की क्वालिटी भी और भी आपको अच्छा लगेगा। इसमें आपको I P sixty eight की रेटिंग दिया जाता है, जो कि एकदम बहुत ही लाजवाब आपको देखने को मिल। इसमें आपको गोरिल्ला ग्लास का आपको प्रोटेक्शन मिलता है, जो कि मोबाइल को पटक उटकने में भी कोई दिक्कत नहीं होने वाला। और आप नहाते हुए भी मोबाइल को यूज कर सकते हो, किसी तरह का दिक्कत नहीं। इसकी अगर मीडिया टेक डायमेंसिटी बहत्तर सौ अल्ट्रा आपको देखने को मिल जाता है। अल्ट्रा सिर्फ नाम का रहता है, मतलब बहत्तर सौ ही तक ही नाम है, ठीक है। अल्ट्रा ये और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव करने के लिए ये बता दिया है। इसमें अगर आपको अनटूटू का स्कोर की बात करें तो सात लाख का प्लस का स्कोर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि गेमिंग को अच्छा एक्सपीरियंस बना देता है। आप अगर गेमिंग के लिए भी लेना चाहते हो पूरी तरह से गेमिंग के लिए, तो ये फ़ोन आपको लिए नहीं बना है, क्योंकि गेमिंग में ये आपको सिर्फ सिक्सटी एफ पी एस पर ही देखने को मिल जाता है। और सिक्सटी एफ पी एस के बाद भी आप अगर गेमिंग खेलते हो ज़्यादा देरी तक तो ये आपको अच्छा नहीं करने वाला। मतलब नॉर्मल गेमिंग के लिए अच्छा फ़ोन आपको साबित अच्छा मिल जाए। वही अगर हम बात करें इसकी कॉल रिकॉर्डिंग की, आप चुपके से किसी का भी कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो, किसी तरह का दिक्कत नहीं होने वाला। अगर इसकी एक एडॉप्टर मिलता है जो कि 120 वाट का आपको देखने को मिल जाता है, जो कि 30 मिनट के अप्रॉक्स में कर देता है। जैसे आप नहाने के लिए गए और मोबाइल को चार्ज करने दे दिया और आप बाहर आए तो पूरा फुल चार्ज हो जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा आपको अच्छा मिल जाएगा। कैमरा के बारे में और भी जानकारी दे देते हैं कि कैमरा की क्वालिटी 200 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, और वही अगर हम बात करें सेल्फी की फ्रंट कैमरा की 16 मेगापिक्सल का। डे लाइट में आपको अच्छा मिल जाता है और नाइट में भी आप अच्छा फोटो और वीडियो ले सकते हो। वीडियो की अगर बात करें तो फोर के तक थर्टी एफ पी एस पर आप देख सकते हो और बना सकते हो। और यही अगर हम बात करें फ्रंट की तो आप एक हज़ार अस्सी सिक्सटी एफ पी एस पर आप देख सकते हो फ्रंट कैमरा से। फ्रंट कैमरा थोड़ा बहुत इशू आपको देखने को मिलेगा। और वही अगर बात करें कि मेन कैमरा की, जो कि रियल कैमरा की, उसका आपको अच्छा मिल जाता है, जो कि फ्रंट से थोड़ा बेहतर मिलता है। अगर हम इस प्राइस की बात करें तो इस प्राइस के अनुसार ये थोड़ा सा एवरेज मिलता है या फिर और एवरेज से भी कम मिलता है। अब हम इसकी एम आई यू आई की बात कर लेते हैं, जो कि 14 में आता है, क्योंकि चाइना में यही चल रहा है। दोनों को एक साथ ऐप को खोलोगे, मतलब रेडमी, वीवो और इसकी तुलना में, तो कभी-कभी रेडमी आगे चला जाता है, कभी-कभी वीवो चला जाता है, जबकि दोनों में वन ट्वेंटी हर्ट्ज का ही रिफ्रेश रेट मिलता है। रेडमी की बैटरी लाइफ के बारे में बात कर लेते हैं तो बहुत ही ज़्यादा आपको शानदार मिलता है और इसके साथ साथ आपको चार्जिंग स्पीड भी बहुत ही ज़्यादा धांसू मिल जाता है, क्योंकि 30 मिनट में बहुत ही ज़्यादा फास्टिंग में काम करता है। 30 मिनट में आपको चार्ज कर देता है, I P sixty eight की रेटिंग दे देता है। यही बैटरी की क्वालिटी जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, 7 से 8 घंटे तक आप ईजिली आप चला पाओगे। और यही अगर हम बात कर लेते हैं इसकी ब्राइटनेस की, ब्राइटनेस आपको बहुत ही ज़्यादा शानदार आपको देखने को मिल जाता है। आउटडोर में भी मैंने चेक किया और इंडोर में भी चेक करने का ही था, तो दोनों जगह ही अच्छा ब्राइटनेस के साथ आपको देखने को मिल जाता। बाहर साइड में भी मैंने बहुत ज़्यादा वीडियो को देखा, कोई इसी तरह का दिक्कत नहीं हुआ था। वीडियो की क्वालिटी में भी अच्छा रिस्पॉन्स करता है। और इसके साथ साथ आप अगर आप कॉल रिकॉर्ड करते हो तो रिकॉर्डिंग भी आप अच्छे से कर लेते हो, लेकिन इसमें एक और इशू आपको देखने को मिल जाता है जो कि कॉल से रिलेटेड ही है। अगर आप किसी से बात करते हो और कान के पास लेके जाते हो तो ऑटो में ये अपने आप बंद हो जाता है, लेकिन ये दस बार बारह बार में एक दो बार नहीं बंद होता। ये इशू इसके साथ ही आपको देखने को मिल जाता है। और हो सकता है भारत में आने के बाद में भी ठीक हो जाए या फिर ना भी, तो इसके साथ साथ एक और रिव्यू आ जाएगा कि भारत में कब लॉन्च होगा, कैसे होगा और कैसा फील आपको देखने को मिलेगा। तो ये अभी आपको दिक्कत मिल जाएगा कि एक कॉल कर गए हो, दस बारह बार कान के पास लेके जा गए हो तो हो सकता है मे भी कट जाए। अब इसके बात कर लेते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव सभी के बारे में। तो इसमें गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन I P sixty eight और कैमरा की क्वालिटी जो कि एवरेज मिल जाती है। इसके साथ साथ चार्जिंग की स्पीड भी बहुत ही शानदार मिल जाती है, एक सौ बीस वाट कहाँ तक अस्सी वाट तक मिलता था, अड़सठ वाट तक ही मिल जाता है आपको पच्चीस हज़ार के रेंज में, लेकिन ये तीस मिनट में फुल चार्ज कर लेता है। और इसके साथ साथ बैटरी की लाइफ भी अच्छी मिल जाती है। एवरेज अगर अगर हम यूज करते हैं तो एक दिन तक आराम से चल जाएगा। और इसकी नेगेटिव पॉइंट भी ये जान लो कि कैमरा की क्वालिटी एवरेज मिल जाती है, जो कि 200 मेगापिक्सल सिर्फ नाम का रहता है और आपको वैसा कैमरा की क्वालिटी नहीं मिलती है। यही अगर हम बात करें बी जी एम I test में तो सिक्सटी एफ पी एस पर ही आपको देखने को मिलता है। गेमिंग मतलब वैसा खास अच्छा नहीं लगेगा कि आप पच्चीस हज़ार के मोबाइल से खेल रहे हो। इसके साथ साथ सात लाख का प्लस का अनटूटू स्कोर मिल जाता है, जो कि थोड़ा बहुत और भी बेटर कर देता है, लेकिन वैसा नहीं गेमिंग में करा पाएगा। और इसके साथ साथ साढ़े तीन एम एम का जैक भी आपको देखने को नहीं मिलता। हाँ, ये साढ़े तीन एम एम का जैक तो नहीं मिलने वाला है कभी भी नहीं, लेकिन ये कैमरा की क्वालिटी थोड़ा सा इम्प्रूव हो जाएगा आने वाले अपडेट के साथ साथ, या फिर हो सकता है इंडिया में आए तो ये इसका थोड़ा थोड़ा हिस्सा कम हो सकता है। और अपडेट आने के बाद sixty F P S direct ninety F P S पर ही गेमिंग को करा देगा। तो थोड़ा बहुत नहीं तो लगभग बीस से तीस परसेंट तक और भी अच्छा कर देगा जब इंडिया में आने वाले रहेगा तब। तो अभी की हम बात करते हैं तो इसमें ये सब दिक्कत है, ये सब अच्छा लगा, लेकिन आपको इस मोबाइल के बारे में क्या ख्याल है, कैसा लगता है, कमेंट में ज़रूर बताना। और मेरे ख्याल से इसका मोबाइल की ओर ही जाना चाहिए, क्योंकि अच्छे अच्छे फीचर भी दिए गए हैं और कुछ कुछ डिसएडवांटेज भी आपको देखने को मिल जाता है जो कि वैसा नहीं मिलता। फिर भी आपको इसके बारे में क्या ख्याल है, क्या करने वाले हो, पच्चीस से तीस हज़ार में कौन मोबाइल लेने वाले हो, इसके बारे में ज़रूर कमेंट में बता दीजिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching and support this video.